मंगलवारकु जिलास्पताल सहीद जनपद के 277 के इंदरू पर कुल 7,366 लोगों को कोविट का वैक्सिनेशन किया गया जिसमें फर्स डोस लेने वालों में 2,243 और सेकेंड डोस लेने वालों में 5,123 लोग शामिल रहे जिसके संबंद में सियमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि जनपद में 32 लाग के उपर लोगों को वैक्सिनेशन किया जा चुका है उन्होंने कहा कि सभी CHC, PSC सहित महिला एवं पुरुष जिलास्पताल में वैक्सिनेशन किया जा रहा है नगरनिगा में सुबा 9 बजे से रात 9 बजे तक वैक्सिन लगाया जा रहा है उन्होंने जनता से अपील किया कि जो भी लोग अपना वैक्सिनेशन नहीं कराए है वा अपने नस्दी की सेंटर उपर अत्वा जिलास्पताल में जाकर वैक्सिनेशन करा ले उन्होंने दिपावली के पर्व पर जनपदवासियों को शुभकामना संदेश भी दिया और कहा कि भीड भाल वाली जगों पर जाने से बचे तथा इस पर्व को अच्छी तरह से मनाए और बच्चों को पठाकों से दूर रखे इस संबन में गुरकपुर नीज से बात करती हुए सीमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने कहा आज हमारे जनप्रत में 127 जगों पे ठीका करन चल ला है अभी तक हमने 32,52,000 डोज लगा चुके हैं उसमें से पहला डोज जो है 23,51,000 से जादा है और दूसरा रोज 9,1,000 से जादा है अभी भी हमारे जनप्रत में काफी लोग छोटे हुए हैं जिनका वेक्षिनेशन होना है फर्स डोस से भी बहुत सारे लोग छोटे हैं और बहुत सारे लोग का सेकंड डोस पूरा हो चुका है लेकिन वो लोग भी वेक्षिनेशन नहीं कराए हैं तो हमें अपील है कि करोना भी गया नहीं है करोना को मात देने का एक मात रुपाय है वैक्सिनेशन जो अधेंटिक रुपाय है सबी लोग हमारे सबी सिंट्रुमों पर जाएं जहां पनी सुल्क टीका करन चल रहा है अब जिला अस्पताल में महिला अस्पताल में सुबह 9 बजे से लेकर रात के 8 बजे तक चलता रहेगा अब हमारे और भी अस्पतालों पर अभी छोटे छोटे अस्पतालों पर भी हमारा टीका करन चल रहा है अभी मार्टी का बैन चल लई है, वो तीस टीका बैन है, जो गांगवा में बिर्मन कर रही है, तो किसी भी तरह से कहीं भी जाकर के सबी लोग अपना अपना टीका रह आए, इसे हम प्रदेश को करोना से मुक्त ला सकें, दिपावली है, दिपावली में समझ करके दिपावल के इलाके में बिल्कुल ही ना जाएं, और जब भी जाएं तो मास्क पहन के जाएं, और दिपावली के सुब लग अशर पर, हम अपने जंब बाजनों को बहुत बदाई देते हैं, सब लोग खुशी भरा तेवार हैं, इसमें दिवाली मनाएं, लेकिन अपने कुस रक्षि कर दिवाली मनाएं